हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल LEARNING NEED पर। preposition जितना आपने अभी तक जितना भी पढ़ा है, मैंने बहुत सारे वीडियोस दिए हैं preposition के, चाहे वो प्रैक्टिस सेट हो चाहे वो थ्योरी हो, लेकिन वो ओवरऑल जितना preposition होता है ना उसका आधा भी नहीं है, उसका एक हिस्सा भी नहीं है। पहले तो हमें ये पढ़ना है कि preposition एग्जैक्टली क्या होते हैं, ये बेसिक सबको पता है कि क्या होते हैं, लेकिन कितने टाइप्स के होते हैं, जैसे छः कैटेगरी में डिवाइड है, वो सारी कैटेगरीज कौन कौन सी है वो आज हम यहाँ पे देखने वाले हैं विद ऑल द डिटेल्स उसकी जो भी रहेंगी। और पढ़ ही रहे हैं तो पूरा नॉलेज रहे, ऐसा ना हो कि कहीं कुछ कठिन लेवल का आ गया तो आपसे ना बने, या फिर कहीं कुछ घुमा फिरा के दे दिया तो आपसे गलती हो जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। ओवरऑल हम यही समझते हैं कि नाउन और प्रोनाउन जो है इनका किसी भी वाक्य के दूसरे शब्दों से क्या संबंध है ये दर्शाते हैं। बेसिक होते हैं वही जो आप पढ़ते हैं, इन है, ऑन है, एट है, from, to, for, by, outside, inside, above, over, basic ही हम पढ़ते हैं, लेकिन इनके अलावा भी बहुत सारे होते हैं। सारे कौन कौन से होते हैं वो हम आज देखने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, पहले हम कह सकते हैं कि अगर काइंड्स ऑफ preposition की बात करते हैं तो ये छह कैटेगरी में डिवाइड होते हैं, क्लासिफाइड होते हैं, जो कि कल भी मैंने आपको बताया था। इनके नाम आज हम देख लेते हैं। तो पहले तो सिंगल वर्ड preposition होते हैं जो कि एक एक शब्दों के होते हैं। डबल वर्ड, डबल prepositions होते हैं, इनके भी हम देखेंगे, डिटेल्स देखेंगे। कंपाउंड prepositions होते हैं, फ्रेज preposition या फिर प्रीपोजिशनल फ्रेज जिसे हम कहते हैं वो होते हैं। पार्टिसिपल preposition होते हैं जिससे कल मैंने एक क्वेश्चन भी दिया था आपको, और डिस्गाइज्ड preposition होते हैं। तो ये टोटल आपके छह कैटेगरीज में डिवाइड होते हैं। अब मज़े की बात क्या है, ये जो लास्ट वाला है ना, सबसे इंटरेस्टिंग तो यही है, क्योंकि इसमें कोई preposition होता ही नहीं है। बेसिकली जब आप आपका सेंटेंस देखेंगे तो वहाँ आपको दिखेगा कि कोई preposition लगा ही नहीं है। चलिए देखेंगे, खैर ये लास्ट है आपका तो लास्ट में आएगा। पहले आ जाते हैं सिंगल वर्ड preposition. जैसा कि आप नॉर्मल जो preposition पढ़ते हैं, इन, यहाँ पे लिखा है at, by, in, into, on, off, जितने भी यहाँ लिखे हैं, ये नॉर्मल preposition है। आप जब पढ़ते, पढ़ना स्टार्ट करते हैं preposition तो यही सब पढ़ते हैं। इन्हें ही सिंगल वर्ड preposition कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि एक एक शब्द के हैं, सारे ही preposition एक शब्द के हैं। और हाँ, सिंगल वर्ड preposition का यूज़ कहाँ कहाँ कैसे कैसे होता है, इस पे वीडियो ऑलरेडी थ्योरी की अवेलेबल है कि जैसे बाय का यूज़ कहाँ कहाँ करना है, इनका कहाँ करना है, ये सारी मैंने थ्योरीज पढ़ाई है, प्रैक्टिस सेट भी दी है। इसके बाद जो आता है डबल preposition आता है। कुछ preposition ऐसे होते हैं जो दो दो शब्दों से मिलके बने होते हैं, जैसे आउट ऑफ। अब यहाँ पे देखिए दो preposition है, ऑफ लगा है ना, फ्रॉम, विद इन, ये डी टू शायद बाय मिस्टेक है, as for, up to, as for, from under, from among, इस तरह के जो prepositions होते हैं जो दो दो शब्दों के होते हैं, ये आपके डबल preposition कहलाते हैं। यूजेस इनका भी नॉर्मल सिंगल वर्ड के जैसे रहता है। अब मेन है कंपाउंड preposition, इसको हम थोड़ा सा समझेंगे क्या होते हैं कंपाउंड preposition. अब जैसे कंपाउंड आपका जो सेंटेंस होता है उसमें क्या होता है कि दो इंडिपेंडेंट सेंटेंस होते हैं, स्वतंत्र रूप के वाक्य होते हैं, वो आपस में किसी न किसी कंजक्शन से जोड़ दी जाते हैं, एंड है, बट है, और क्या होता है उनको अलग-अलग भी यूज़ किया जा सकता है।
तो कंपाउंड सेंटेंस कहलाता है। वही चीज़ सेम वही चीज़ preposition में भी आ जाती है कंपाउंड preposition में, कि ये preposition जनरली किसी भी preposition को पे कोई ना कोई प्रीफिक्स लगा के, ठीक है, बनाया जाता है। बेसिकली किसी नाउन में, किसी एडजेक्टिव में, किसी एडवर्ब में आपने प्रीफिक्स लगा दिया तो ये आपका preposition बन गया। तो यहाँ पे वो जो नाउन है, वो जो एडजेक्टिव है, जो एडवर्ब है, जो वर्ब है, जो भी है, उसका स्वतंत्र प्रयोग भी आप करते हैं। जैसे कि अगर हम देखते हैं अक्रॉस, अक्रॉस एक preposition है, लेकिन क्रॉस अगर बस हम देखते हैं तो इसका स्वतंत्र प्रयोग भी हमारे English में किया जाता है। ऐसा ये कुछ अलग सा वर्ड नहीं हो जाएगा कि इसका कोई यूज़ नहीं है, है ना। ए लगा दिए तो ये बन गया preposition. Along, around, among, below, beside, beneath, between, without, दो दो मिल रहे हैं यहाँ पे आपको। विद इन, दो preposition मिल रहे हैं, इनका यूज़ आप अलग कर सकते हैं, विद का यूज़ भी अलग कर सकते हैं, दोनों को साथ मिला देंगे अर्थ अलग हो जाएगा। इनसाइड, आउटसाइड, तो हम ये कह सकते हैं कि ऐसे preposition जो किसी भी एक वर्ड में कोई ना कोई प्रीफिक्स यानी उपसर्ग लगा के बनाए जाते हैं वो कंपाउंड preposition कहलाते हैं। और जनरली इनमें क्या होता है, ज़्यादा केसेस में, नॉट इन हंड्रेड परसेंट, लेकिन ज़्यादा केसेस में क्या होता है कि उन वर्ड्स को अगर आप अलग करते हैं तो आप उसका इंडिपेंडेंट यूज़ भी कर सकते हैं, उसका कुछ अस्तित्व रहता है। इसके बाद आते हैं हमारे फ्रेज preposition या प्रीपोजिशनल फ्रेज जिसे हम कहते हैं। ये एक्चुअली यहाँ पे अब ऐसा दो वर्ड का नहीं है, ये पूरा ग्रुप ही होता है। वो ग्रुप जो है दो वर्ड का हो सकता है, तीन वर्ड का हो सकता है, चार वर्ड का हो सकता है। तो यानी कि कई सारे शब्दों का एक जो समूह होता है और उन्हें यूज़ किया जाता है एक सिंगल preposition के रूप में, एक अकेले preposition के रूप में उन पूरे ग्रुप्स को यूज़ किया जाता है वर्ड्स के, तो वो आपके प्रीपोजिशनल फ्रेज कहलाते हैं। कुछ उदाहरण मैंने लिखे हैं, in front of, according to question, मतलब क्वेश्चन तो मैंने एक्स्ट्रा ऐड कर दिया, अकॉर्डिंग टू यहाँ पे preposition है, in comparison with, on account of, instead of. अब आप देख रहे हैं कि यहाँ पे कई शब्द हैं, शब्दों का एक समूह है, लेकिन है ये ओवरऑल में एक ही preposition के रूप में प्रयोग किया जाता। ठीक है, तो ये कहलाते हैं आपके प्रीपोजिशनल फ्रेज। क्लियर हो गया। अब ये सब का यूज़ कहाँ होता है, इन फ्रंट ऑफ का यूज़ कहाँ करना है, अकॉर्डिंग टू का यूज़ कहाँ करना है, ये सारा चीज़ पढ़ाऊंगी। आज तो सिर्फ हम इंट्रो देख रहे हैं कि टाइप्स होते कौन कौन से हैं, डिटेल से पढ़ेंगे इसे, डोंट वरी। पार्टिसिपल preposition, कल इससे मैंने आपको एक क्वेश्चन भी दिया था। नाम से क्या लग रहा है पार्टिसिपल? देखिए कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जो प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म होते हैं वर्ब के, एक्चुअली में वो वर्ब ही होते हैं। वर्ब की प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म क्या होती है, हर बार बताया मैंने, आई एन जी ऐड कर देते हैं। जैसे अगर डू है उसमें हमने आई एन जी ऐड कर दिया, डूइंग बन गया, तो ये हो गया डू का यानी उस वर्ब का प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म, या कहीं कहीं पे आपको वर्ब की फोर्थ फॉर्म भी लिखी हुई मिल सकती है।
तो एक्चुअली में ये preposition वर्ब की ही फॉर्म होते हैं, लेकिन ये क्या करते हैं, बिना किसी नाउन प्रोनाउन के अटैच्ड हुए, उनमें कोई नाउन प्रोनाउन अटैच्ड नहीं होता है, वो एक preposition के रूप में यूज़ किए जाते हैं, जैसे bearing, during, pending, regarding, touching etcetera. Touching से रिलेटेड कल एक प्रश्न मैंने आपको दिया भी था जिसके ऑप्शन में टचिंग आना था, ठीक है, डिटेल्स देखेंगे इसकी। ओके, लास्ट वन जिसके मैंने आपको बताया था कि एक बहुत ही इंटरेस्टिंग preposition होते हैं जिसमें एक्चुअली में आपको preposition दिखाई ही नहीं पड़ता है कि preposition यहाँ पे है कहाँ, कोई यूज़ ही नहीं दिखाई पड़ता है। थोड़ा सा इसको मैं आपको एग्जांपल देके समझाती हूँ। जैसे मैं लिखती हूँ इट्स फाइव ओ क्लॉक, यहाँ पे लिख देती हूँ it is, is it visible? Okay, it is five, actually it's ten o'clock but अभी लिख देते हैं फाइव ओ क्लॉक। यहाँ इस पर लिखते बिल्कुल भी नहीं बन रहा है बट आप समझ सकते हैं। ओके, तो इट इज़ फाइव ओ क्लॉक। अब यहाँ पे ओ क्लॉक जो ऐड है, ओ क्लॉक, उसमें छुपा हुआ है ऑफ द क्लॉक, यानी घड़ी के पाँच बज रहे हैं। समझ में आ रहा है, घड़ी के इसमें छुपा है, ओ लगा दिया है और इसका अर्थ हो जाता है ऑफ द क्लॉक। उसको पूरा ना लिखकर preposition को हाइड कर दिया गया है। Weekend form of preposition on और ऑफ कम अंडर डिस्कस preposition, यानी कि इसमें आप preposition बेसिकली यूज ही नहीं होता है, सेंटेंस में आपको कहीं preposition नहीं दिखेगा, लेकिन छुपा हुआ है। अगर लिखते हैं he went out hunting, he went out hunting, वो बाहर गया है शिकार के लिए, शिकार पर गया है, वो बाहर शिकार पे गया है। लेकिन यहाँ पे he went out a hunting, preposition तो कहीं दिख ही नहीं रहा है। अब उसमें छुपा क्या है, ऑन हंटिंग। छुपा क्या है, ऑन हंटिंग, ऑन छुपा है, यानी कि कॉमन सेंस है, बहुत अच्छी इंग्लिश है तो आप बहुत ईजिली गेस कर लेंगे। अगर आप इंग्लिश सेंटेंसेस की हिंदी ट्रांसलेट कर सकते हैं तो आप बहुत जल्दी गेस कर लेंगे इस तरह के preposition. यहाँ पे ये सबसे कमज़ोर तरीका कह सकते हैं preposition का होता है, कमज़ोर टाइप का होता है, क्योंकि इनका यूज़ ही नहीं किया जाता सेंटेंस में, है ना। कुछ नया है, अभी मैं इसके आपको क्वेश्चंस कराऊंगी तो बनेगा आपसे, ठीक है, परेशान नहीं होना है। तो ये हो जाते हैं आपके सिंपली टाइप्स ऑफ preposition. हमने क्या सीखा, छह प्रकार के होते हैं preposition, कौन-कौन से होते हैं, क्या-क्या होते हैं, ये हमने देख लिया। कुछ एग्जाम्पल्स हमने देख लिए कि कौन-कौन वाले होते हैं। So I just hope you like the class. If you like, don't forget to like, share and subscribe. So thanks for watching, keep studying and bye bye.